Welcome back, बहुत बहुत स्वागत है आप सबका dr bhushan research lab में। और आज फिर एक शानदार जानदार वीडियो आप सबके साथ लेकर हाजिर हुआ हूं। और आज का टॉपिक है खून के ऊपर, जिनका खून नहीं बनता है और जिनको खून की कमी है, दोनों चीजें आपको बड़ी जबरदस्त और आजमाई हुई बताऊंगा। पहले बताऊंगा नेचुरल तरीके से किस तरीके से खून को बढ़ाया जा सकता है, और दूसरा तरीका बताऊंगा उन लोगों के लिए जिनका खून बनता ही नहीं है, यानी नेचुरल सारी चीजें करके देख ली हैं लेकिन खून नहीं बनता है, दवाइयां सारी लेके देख ली हैं खून नहीं बनता है। तरीका बताऊंगा बेहतरीन गजब का और अचूक उपाय, ठीक है। पहला सुनिए, नेचुरल चीजों की बात करें तो सेब इतनी जबरदस्त चीज है कि खून बनाने में आपकी बड़ी मदद करता है। अनार, चुकंदर, पालक का जूस, मक्की, मक्की भुट्टा जो हम खाते हैं ना भून के नींबू लगा के, क्या बात है, मतलब खून बनाने के लिए बड़ा बेहतरीन काम करता है, ठीक है। गाजर, गाजर का रस, गाजर का रस अगर बनवाना हो ना तो चुकंदर के साथ हमेशा बनवाओ, मैं कहता हूं एनर्जी लेवल दुगना हो जाएगा। साइंटिस्ट जो हैं वो इसके ऊपर एक बार स्टडी भी कर चुके हैं कि खाली चुकंदर का रस उन्होंने ना कुछ, अ, मतलब 20 साइकिलिंग करने वाले जो रे, रेसिंग करते हैं ना, साइकिलिस्ट जो होते हैं, उनको, उनमें से 10 लोगों को चुकंदर का रस दिया और 10 लोगों को उन्होंने वैसे कोई अनार का या गाजर वगैरह का कुछ ऐसा जूस दे दिया। जिन लोगों को चुकंदर का रस दिया था ना, उनका स्टेमिना दोगुना हो गया 10 लोगों का। तो चुकंदर ना सिर्फ खून बढ़ाती है, स्टेमिना भी इंक्रीज करती है, ठीक है। तो जब भी गाजर का जूस पीना होगा, इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि अब सर्दियां आ रही हैं, कुछ दिनों बाद गाजर मार्केट में आनी शुरू हो जाएगी, तो गाजर में चुकंदर डालिए, अना-, अ, थोड़ा आंवला डालिए और थोड़ा सा अदरक डालिए, क्या कमाल का गजब टेस्टी जूस बनता है और खून का लेवल भी बढ़ाना शुरू कर देगा। बहुत गजब की चीज है, ठीक है। गाजर का हलवा खाइए, बड़ी गजब की चीज है। वैसे तो आम, चीकू, इन तमाम चीजों में खून, मैं कहता हूं खून बढ़ाने वाले सारे तत्व मौजूद हैं और आप इनका अगर सेवन करना शुरू कर दें खून आपका बनना शुरू हो जाएगा। और एक बड़ी ग-, खास और गजब की चीज बताता हूं, उससे और तेजी से काम बनना शुरू हो जाएगा आपका। कैसे? दूध जब भी आपको उबालना हो तो लोहे के बर्तन में उबालना शुरू कर दीजिए। अगर आपने लोहे के बर्तन में दूध उबाल लिया, बस उसको चाहे आप बाद में किसी भी स्टील के बर्तन में आप चाहे बाद में गर्म करके पी लो, वो लौह तत्व उसमें मिलेगा ही मिलेगा। और वो दूध के अंदर जो सारे एलिमेंट्स हैं वो आपकी खून बनाने में बड़ी जबरदस्त मदद करेंगे।
अब मैं आपको उन लोगों के लिए तरीका बताता हूं जो ये कहते हैं कि ये सारी चीज़ें हमने कर ली हैं, बहुत सारे अंग्रेजी दवाइयाँ खा ली, ये खा लिया, वो खा लिया, लेकिन खून नहीं बनता है। उसका एक सबसे बड़ा रीज़न ये है कि जो हमारी तिल्ली होती है ना, तिल्ली, स्प्लीन जिसको हम बोलते हैं, वो इनएक्टिवेट हो जाती है और उसको जैसे ही आप एक्टिवेट करेंगे खून बनना शुरू। यस। और आपको मैं दो चीज़ें बताता हूं, मार्केट से लेके आइएगा किसी भी अच्छी कंपनी की, कोई भी अच्छी जो आयुर्वेदिक अच्छी कंपनी हो, वो दो चीज़ें आप लेके आइए। पहली चीज़ है पुनर्नवा सब, पुनर्नवा सब, ठीक है। पुनर् से आप समझ सकते हैं कि पुनर् मीन्स दोबारा से, राइट, दोबारा से किसी को नवा करना, पुनर्नवा, ठीक है, दोबारा से किसी को नया करना यानी कि एक्टिवेट करना। तो तिल्ली को एक्टिवेट करने का काम करेगी और जैसे ही तिल्ली एक्टिवेट हो, हो जाएगी खून बनना शुरू हो जाएगा। और दूसरी चीज लेके आइएगा लौह आसव, लोह आसव, ठीक है, किसी भी अच्छी कंपनी की, ये दोनों चीजें ले आइए। आसावरिष्ट बोलने का पर्पस खाली सिर्फ ये है कि ये सुपाच्य होते हैं, पचते बड़ी आसानी से हैं, साइड इफेक्ट इसका कोई नहीं होता है। और खूबसूरती इसकी ये होती है कि छः छः महीने, एक एक साल इसको फर्मेंटेशन के द्वारा बनाया जाता है, इसको स्टोर करके, ठीक है। और डाइजेस्ट बड़े इजीली हो जाते हैं, भूख बड़ी अच्छी लगती है, खाना हजम होता है, भूख अच्छी लगेगी, खाना अच्छे से खाएंगे तो खून भी बढ़ेगा, राइट। तो ये दोनों चीज़ें आप लेके आइए। लेना कैसे है वो तरीका बताता हूँ। सुबह में आपने खाना खाने के बाद तकरीबन आधे घंटे बाद दो चम्मच पुनर्नवा आसव के और दो चम्मच पानी के मिक्स करके पी जाइए। और रात को खाना खाने के एक घंटे बाद आपने लौ आसव लेना है, दो चम्मच और दो चम्मच आपने पानी के डाल के मिक्स करके पी जाइए, बस सुबह और शाम, दैट्स इट. जिन लोगों को पहले नेचुरल मेथड से नहीं बात बनती है उनको खून बनना शुरू हो जाएगा। साथ में मालिश जरूर कीजिए, हल्की सुबह की जो धूप होती है उसमें तेल, तिल के तेल की मालिश कीजिए, ठीक है, थोड़ी बहुत वर्जिश जरूर कीजिए। और ये आप थोड़ा सा इतना इतना ही कर लेंगे ना, आपकी बात बननी शुरू हो जाएगी, शॉर्ट शॉर्ट, और आजमाया हुआ है, अचूक है, ठीक है। इस वीडियो को आपने सबके साथ शेयर जरूर करना है ताकि सबका भला हो सके, सबका भला हो सके, ठीक है। आज के लिए इतना ही, और अगला वीडियो बड़ा शानदार गजब का आप सबके साथ शेयर करने के लिए हाजिर हो रहा हूं। और देखते रहिए dr bhushan research lab के शानदार बड़े गजब के home remedies. Thank you very much, God bless you.